हेलो दोस्तों, welcome to the Conceptuals. मेरा नाम है देवेंद्र सिंह तोमर और आज हम पढ़ने जा रहे हैं CMR 2017 का चैप्टर नंबर 17 miscellaneous, जिसमें कि हम कुछ ज़रूरी रेगुलेशंस के बारे में पढ़ेंगे। एक्स्ट्रा हैं ये, है ना, ये इन रेगुलेशंस के बारे में इस चैप्टर में दिया गया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम रेगुलेशन नंबर 237 से लेके 260 तक पढ़ेंगे। ठीक है, और उस तो स्टार्ट करते हैं। रेगुलेशन नंबर 237 फेंसेस। इसमें फेंसेस के बारे में बताया गया। अब देखिए, बोलता है कि मान लीजिए आपने क्या बनाया, टैंक बनाया, रिजर्वोयर बनाया, ठीक है, कोई भी डेंजरस प्लेस है माइन में, उन सबको बोलता है कि सबको सिक्योरली फेंस करके रखना, ठीक है। अब ये सब चीज़ें आप किस पर्पज से बनाएंगे, उसमें लिखा है used in connection with mining operation, ठीक है, तो मतलब माइनिंग ऑपरेशन कुछ करने के लिए आपने बनाया होगा, ठीक है, तो इन सबको बहुत ही अच्छे तरीके से फेंसिंग करना है। तो ये आप अगर शॉर्ट में देखेंगे तो बहुत आसान लगेगा आपको कि हाँ मुझे टैंक है, मेरे पास टैंक बनाया है, रिजर्वोयर बनाया मैंने और डेंजरस कोई प्लेस है तो उसको फेंसिंग करना है ना। जब उसको लेकिन जब रेगुलेशन में पढ़ेंगे तो कैसा लिखा है उसमें, which has been formed as a result of और is used in connection with mining operations shall be kept securely fenced. बात वही बोल रहा है लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा के बोल रहा है ना, तो उसको तो एक एक चीज़ डिटेल में बतानी, लेकिन आपको याद क्या रख, रख, रखना है ये आपको ध्यान में है रहना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको बस इतनी ध्यान में रखना है कि कोई भी टैंक है, रिजर्वोयर है या फिर कोई भी डेंजरस प्लेस है माइन के अंदर, उनको हम क्या करेंगे, सिक्योरली फेंस करके रखेंगे, ठीक है। हाँ, अब ये बोलता है कि जितने भी फेंसेस को सरफेस पे क्या किया गया है, इरेक्ट किया गया है, मतलब कि बनाया गया है, वो सारे सा, के वो सारे फेंसेस का इंस्पेक्शन 7 दिन में कम से कम एक बार होना चाहिए। अब ये तो आप भी जानते हैं कॉम्पिटेंट पर्सन के द्वारा ही किया जाना चाहिए, फिर वो बाउंड पेज बुक में लिख के रखेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें मैं इसमें नहीं देता हूँ पीडीएफ में, है ना, अपने पीपीटी में मैं आपको नॉर्मली जो याद रखने वाली चीज़ें हैं वही बताऊँगा यहाँ पर, ठीक है। हाँ, अब बोलता है कि जितने भी फेंस हैं, बैरिकेड हैं, जिनको टेम्परेरीली क्या किया गया है, रिमूव किया गया है, ठीक है। अब देखिए, टेम्पररीली, टेम्पररीली मतलब होता है कि कुछ समय के लिए, परमानेंटली मतलब हमेशा के लिए, ठीक है। तो टेम्पररीली अगर किसी फेंस को आपने रिमूव कर दिया, मान लीजिए आपके माइंस में आपको कुछ ऑपरेशन करना है उस जगह पे जिस जगह का फेंसिंग किया गया है, कोई मशीनरी है उसको रिपेयर करना है, तो आप रिमूव तो हटाएंगे फेंसिंग तभी तो काम करेंगे, ठीक है। तो अगर उसको वहाँ पर आपने किसी ऑपरेशन या रिपेयर करने के लिए क्या किया है, फेंसिंग को रिमूव किया है कुछ समय के लिए, तो उस समय आपको एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस लेने को बोला जा रहा है। इस रेगुलेशन में बोलता है कि एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस लीजिए उस समय आप, जब तक आपका काम चल रहा है, ठीक है। जैसे ही आप ये सारे काम फुर्सत करेंगे वापस से आपको फेंसिंग वहाँ पर कर देनी है, ठीक है।
उसके बाद अगला रेगुलेशन देखते हैं। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 238। हमने फेंसिंग के बारे में देख लिया। अब बोलता है कि कोई भी ऐसी जगह जहां पर स्मोकिंग करना मतलब वैलिड नहीं होगा, स्मोकिंग नहीं करना चाहिए, या फिर कोई भी अनऑथराइज्ड प्ले ऐसी प्लेस है जहाँ पे अनऑथराइज्ड पर्सन्स का एंट्री नहीं, एंट्री जो है तो प्रोहिबिटेड है, है ना। तो ऐसी जगहों पर आपको क्या करना है, एक नोटिस जो है, नोटिस जो है वहाँ पर लगा देना है, ठीक है। उन जगहों पे क्या करना है, आपको नोटिस लगा देना है कि हाँ यहाँ पे स्मोकिंग प्रोहिबिटेड है, या फिर यहाँ पे अनऑथराइज्ड पर्सन्स का आना अंदर जाना प्रोहिबिटेड है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अगले रेगुलेशन की तरफ बढ़ते हैं। अगला रेगुलेशन है regulation number two hundred and thirty nine, general safety. General safety में बोलता है कि कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन निग्लिजेंटली, है ना, अनजाने में या जानबूझ के यह कोशिश नहीं करेगा कि ऐसे काम नहीं करेगा जिससे कि क्या हो, लोगों की जान को खतरा हो, माइंस में जितने लोग हैं उनकी जान को खतरा हो, ये काम ऐसे नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, वो हमेशा यही कोशिश करेगा कि अगर कोई काम बहुत ज़रूरी है, हाँ सेफ्टी पर्पस से माइन की ज़रूरी है तो वो काम करे, लेकिन अगर उससे किसी उसके इस काम से खतरा भी हो सकता है तो वो पहले अपने सुपरवाइजर्स को इस बारे में इन्फॉर्म करे, उसके बाद ही वो काम करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें इसमें बोलता है कि माइंस में सेफ्टी आपको अपनी भी देखनी है और दूसरों की भी सेफ्टी को देख के चलना है, ठीक है। तो जनरल सेफ्टी के बारे में बेसिकली इसमें बात किया है। अब देखते हैं रेगुलेशन नंबर 240 है ना, जिसमें कि बोलता है use, supply and maintenance and maintenance of protective work, protective footwear, है ना। हालांकि सप्लाई तो बहुत बेकार रहता है इंडियन कोल माइंस में इन चीज़ों का, है ना, मतलब और अच्छी क्वालिटी के गम बूट्स वगैरह भी नहीं दिए जाते हैं जो आजकल आ रहे हैं। अभी तो गम बूट्स चलना स्टार्ट हो गए हैं, तो ये कुछ खास क्वालिटी के मिलते नहीं हैं। इनको अगर आप एक्सचेंज भी कराने जाएंगे तो बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है आप लोगों को, ठीक है। लेकिन फिर भी अब दिया है जो रेगुलेशन में वो तो पढ़ना ही पड़ेगा हम लोगों को, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बोलता है। इसमें ये बोलता है कि कोई भी पर्सन, पहली चीज़ तो कोई भी पर्सन को ये अलाउड नहीं है कि वो बिना फुटवेयर के, जो ऐसे प्रोटेक्टिव फुटवेयर जो कि चीफ इंस्पेक्टर द्वारा अप्रूव्ड हो, उन फुटवेयर्स के बिना तो माइंस में जाना नहीं है उसको, पहली बात, किसी भी पर्सन को अलाउड नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़ बोलता है कि फुटवेयर जो है, फुटवियर जो है, प्रोटेक्टिव फुटवेयर्स, वो फ्री ऑफ चार्ज देना है। और फ्री ऑफ चार्ज कब देंगे? छः महीने में एक बार, है ना। कौन देगा? ओनर, एजेंट और मैनेजर देगा, ठीक है। तो याद रखिएगा प्रोटेक्टिव फुटवेयर छः महीने में एक बार क्या करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाना चाहिए हर एक वर्कर को, ठीक है, हर वर्कर को छः महीने में एक बार, ठीक है। कौन देगा? ओनर, एजेंट या फिर मैनेजर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, ठीक है। दूसरी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये रहेगी कि इसका सफिशिएंट स्टॉक मेंटेन करके रखे प्रोटेक्टिव फुटवेयर्स का, फुटवेयर्स का। कभी मतलब ऐसा हो गया कि इमीडिएटली ज़रूरत पड़ गई, इमीडिएटली सप्लाई की ज़रूरत पड़ गई, है ना, कोई भी ज़रूरत किसी भी प्रकार से ज़रूरत पड़ गई तो हमारे पास फुटवेयर्स होने चाहिए। पता चला कि फुटवेयर्स ही नहीं है, कोई आ गए माइंस में तीन चार लोग, फुटवेयर ही नहीं है, दूसरे का जूता लेके काम चला रहे हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक। हालांकि होता है, ऐसा ही होता है, इनके पास कभी भी स्टॉक रहता नहीं है, लेकिन फिर भी अब रेगुलेशन में तो ये चीज़ लिखी है तो पढ़ना तो पड़ेगा ही, है ना। चलो आगे देखते हैं। आगे ये बोलता है कि जो ओनर, एजेंट और मैनेजर है माइन के, ठीक है, ये क्या करेंगे, माइंस में कुछ जगहों पर डबिंग मतलब कि जूता वगैरह सा, साफ करने के लिए रिवॉल्विंग ब्रशेस वगैरह प्रोवाइड कराएंगे, जिससे कि ये प्रोटेक्टिव फुटवेयर्स जो है इनको साफ किया जा सके, है ना। वर्कर्स जब भी वहाँ से गुजरे तो अपना जूता एक बार साफ कर ले, है ना। लेकिन हालांकि ये सब तो आपको आ, सपने जैसा है, इतनी व्यवस्थित माइंस कहाँ इंडिया में देखने को मिलेगी। आज बेसिकली आप लोगों को लग रहा होगा कि यार आज सर माइंस की बहुत बुराई कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। लेकिन देख के लगता है अपने आप में कि यार कैसी हमारी इंडियन का सिस्टम है, ठीक है। चलिए अगला रेगुलेशन देखते हैं। अगले रेगुलेशन में बोलता है कि अगर फुटवेयर जो है जो भी पर्सन को सप्लाई किया गया है, ये उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी कि उस प्रोटेक्टिव फुटवेयर को अच्छे से रिपेयर करवाए, ठीक है। हाँ, मतलब अगर डैमेज हो गया छः महीने के पहले तो रिपेयर करवाने की जिम्मेदारी जो है तो उसी की रहेगी जिसको फुटवेयर सप्लाई किया गया है, ठीक है। अब वो सब फुटवेयर जो है तो सप्लाई कराएगा तो अपने, सॉरी रिपेयर करवाएगा तो उसको अपने पैसे से ही करवाएगा, गवर्नमेंट का इसमें कोई भी रोल नहीं रहेगा कि यार फट गया तो तुमको नया जूता दे देंगे, नहीं, छः महीने के पहले तो नियम है कि नहीं देना है, ठीक है। ये एकदम गांठ बांध लीजिए, जूता फटने पर, ठीक है, छः महीने तक का रेगुलेशन है, ठीक है, छः महीने तक आपको अपने से उसको संभालना है, छः महीने बाद हाँ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, कोल माइंस की जिम्मेदारी है, माइंस की जिम्मेदारी है बेसिकली कि वो आपको नए जूते प्रोवाइड करवा दे, ठीक है। तो इस चीज़ में डाउट में नहीं रहिएगा कभी भी कि आप लोग फट गया यार दो एक ही महीना में तो अब क्या करें, है ना, क्या ही कर सकते हैं, लो क्वालिटी के जूते आते हैं हमारी माइंस में, है ना, तो फटेंगे तो है ही जल्दी। चलो ठीक है, अगले रेगुलेशन की तरफ देखते हैं। अगला रेगुलेशन है regulation number 241, use and supply of the helmet. चलिए तो अब हेलमेट के बारे में देख लेते हैं। इसकी भी बड़ा मारी मा, मारा मारी रहती है ना, एकदम सोने जैसा लोग बाग अपना इसको संभाल के रखते हैं हेलमेट को, और दूसरे का भी चोरी कर लेते हैं, तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। अब no person shall go into or work or be allowed to go into work, ठीक है। इसमें बोलता है किसी भी पर्सन को ये अलाउड नहीं है कि वो काम में माइंस में अगर अंदर जा रहा है तो बिना हेलमेट के चला जाए, ठीक है। और आ, हाँ, वो जहाँ भी जा रहा है माइंस में कहीं भी जा रहा है, प्रिसिंक्ट्स, प्रिसिंक्ट्स वर्ड का मतलब होता है माइन बाउंड्री, ठीक है। प्रिसिंक्ट्स वर्ड का, वर्ड का मतलब क्या होता है, माइन बाउंड्री। माइन बाउंड्री के अंदर चाहे जहाँ जाए, चाहे वो ऑफिस का बिल्डिंग हो, कैंटीन हो, क्रैश हो, रेस्ट शेल्टर हो, फर्स्ट एड रूम हो, या फिर कोई भी बिल्डिंग जो इस टाइप की है, कहीं भी वो अगर जाता है तो अगर उसने हेलमेट नहीं पहना है तो उसे अलाउड नहीं रहेगा एंट्री। माइंस के बाउंड्री के अंदर है तो हेलमेट पहनना पड़ेगा, और ये हेलमेट कैसा होना चाहिए, चीफ इंस्पेक्टर द्वारा अप्रूव्ड होना चाहिए, ठीक है, जो कि chief inspector special right special order के थ्रू राइटिंग में दिया देगा, ठीक है। हम्म। अब बोलता है the helmet shall be supplied free of charge at intervals of not exceeding three years. ओहो, हेलमेट में बहुत लंबा टाइम पीरियड दे दिया गया, तीन साल के पहले तो हेलमेट जो है तो एक्सचेंज नहीं होंगे, या फिर मतलब कि इनको आप दूसरे जगह से क्या कहते हैं, हाँ वापस से री इश्यू नहीं करवा सकते हैं। गवर्नमेंट का माइंस कब देगी आपको, तीन साल में एक ही बार देगी हेलमेट, तब तक इसको आपको संभाल के रखना है। बहुत लंबा टाइम पीरियड है, चोरी भी हो सकते हैं, ठीक है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला रेगुलेशन है regulation number 242, supply of other personal protective equipments. इसमें ये बोलता है कि और भी अगर देखिए अब बोलता है कि माइंस में ओनर, एजेंट और मैनेजर की ये जिम्मेदारी है कि अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पे हजार्ड है, हजार्ड मतलब कोई भी डेंजरस प्लेस है, उसके कारण एम्प्लॉयमेंट के एम्प्लॉय जो है आपको उस उस पर इफेक्ट पड़ सकता है, तो ये तो इसे में मतलब ऐसा काम ही है उसका। जैसे कि अब मान लीजिए जो वहाँ पर काम करते हैं, ऐसी जब फेस पे काम करते हैं, वहाँ डस्ट बहुत ज़्यादा उड़ता है, तो डस्ट से बचने के लिए भी हमें कुछ ऐसी चीज़ों को प्रोवाइड कराना चाहिए वर्कर्स को कि वो सेफ रहे, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि ऐसे काम है, ऐसा एम्प्लॉयमेंट है कि उसे डेंजर है ही उन चीज़ों से, डस्ट से हो सकता है, ठीक है। अब मान लीजिए क्या करते हैं, ग्रूव्स काट रहे हैं, ग्रूव्स मतलब खंजा काटते हैं जो, है ना, तो जब वो पिलर्स में ग्रूव्स कट करते हैं तब तो ठीक है, लेकिन जब वो ग्रूव्स कहाँ कट करते हैं, स्टॉपिंग बनाने के लिए, जब ग्रूव्स कट करते हैं कहाँ, रूफ पे, तो उस केस में तो भाई ऐसा होगा कि जो कटिंग है जो रूफ की वो कहाँ गिरेगी, डायरेक्ट वर्कर के आंख पे गिरेगी, तो उससे बचने के लिए उसे हमें प्रोटेक्टिव ग्लासेस प्रोवाइड कराने चाहिए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की बात कर रहा है कि ओनर, एजेंट और मैनेजर की ये जिम्मेदारी होती है कि ये सारी चीज़ें प्रोटेक्टिव चीज़ें, ये अगर ज़रूरत है किसी पर्सन को तो उसको वहाँ पे उसके वर्किंग के हिसाब से कि हाँ यहाँ इस जगह पे इस जगह पे काम करेगा, इसको इस चीज़ की ज़रूरत हो सकती है, तो ये इनकी जिम्मेदारी होती है कि उसको प्रोवाइड कराएं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराना है, ठीक है। अब जैसे कोई इलेक्ट्रिक का काम कर रहा है तो उसको ग्लव्स प्रोवाइड कराएंगे, जो खंजा वगैरह काट रहा है यहाँ उसकी आंख में गिर सकता है तो उसको गोगल्स प्रोवाइड कराएंगे, शिन गार्ड हो गया, रेस्पिरेटर हो गया, ठीक है। मतलब भाई भाई ऐसी जगह है जहाँ पे सांस लेने में दिक्कत जा सकती है तो रेस्पिरेटर्स प्रोवाइड कराएंगे उसको, ठीक है। अब देखिए जो ओनर, एजेंट और मैनेजर होंगे वो इन प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स को free of cost free of cost क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे, ठीक है।
मतलब कि अगर वो यूज़ हो चुके हैं, मतलब सही तरीके से अगर यूज़ किए गए हैं, किसी गलत काम में यूज़ नहीं किए गए हैं, सही तरीके में यूज़ किए गए हैं, तो उनको ओनर, एजेंट और मैनेजर क्या करेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस कर लेगा। ऐसा नहीं है कि अरे आपने यूज़ कर लिया तो हम नहीं लेंगे वापस, है ना। हाँ, ये भी नहीं होना चाहिए कि आपने गलत तरीके से यूज़ कर लिया, बैठे हैं खाली खाली बैठे हैं माइंस के अंदर, कुछ काम नहीं सूझ रहा तो चलो यही करते हैं, है ना, रेस्पिरेटर ही अच्छा एक्स्ट्रा ऑक्सीजन लेके अपना काम चलाते हैं। तो अच्छी ऑक्सीजन के चक्कर में ऐसा नहीं करना, है ना, गलत नहीं करना अपनी तरफ से, बाकी तो सब ठीक है ठाक है, ठीक है। हाँ, अब देखिए रिप्लेसमेंट, अब बोलता है कि जो रिप्लेसमेंट है, ठीक है, रिप्लेसमेंट कैसा होना चाहिए, payment of full cost, on payment of full cost. देखिए अब बोलता है कि हाँ रिप्लेसमेंट कैसा होगा, जो जिस भी कंपनी से, मान लीजिए ओनर, एजेंट और मैनेजर अब क्या कर रहे हैं कि भाई ख़राब हो गया है, है ना, तो उस केस में इनको लौटाना है, तो उस केस में ये क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे उस चीज़ को वापस, है ना, किसी भी चीज़ को रिप्लेस कर रहे हैं तो आपको पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कि अगर आप ओनर, एजेंट या फिर मैनेजर है तो आपको पैसा वापस देना पड़ेगा। जब आप किसी चीज़ का पैसा देंगे तभी आपको वो सामान मिलेगा। तो on payment of full cost, जो भी उसका कॉस्ट होगा उस सामान का, इक्विपमेंट का, वो आप उसका पेमेंट करिए वहाँ जाके, जहाँ से भी आप परचेस कर रहे हैं, तभी आपको वो सामान मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें कौन बोलता है, dgms ने बोल के रखा है। हम्म, अब अगर कभी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट से रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है तो आप चीफ इंस्पेक्टर से संपर्क कर सकते हैं, जो कि कभी नहीं होगा, कवरेज क्षेत्र के बाहर चले जाएंगे वो, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, आगे देखते हैं रेगुलेशन नंबर 243, use, supply and maintenance of self rescuer. इसमें बोलता है कि कोई भी पर्सन, पहली चीज़ तो बिलो ग्राउंड अगर जा रहा है तो बिना सेल्फ रेस्क्यूअर के जाएगा नहीं, है ना। ऐसा कभी हुआ है आज तक? नहीं, लेकिन हो गया, रेगुलेशन में तो बोला है, ठीक है। तो बेसिकली हम डेली रेगुलेशंस तोड़ते हैं और ओनर, एजेंट और मैनेजर तो हमसे डेली रेगुलेशन तोड़वाते हैं और खुद भी तोड़ते हैं, ठीक है। हाँ, तो बोलता है कि किसी माइन में कोई भी पर्सन अगर जा रहा है काम करने तो वो बिना सेल्फ रेस्क्यूअर के काम करने तो जाएगा नहीं, ठीक है। उसे सेल्फ रेस्क्यूअर कैरी करना अपने साथ कंपलसरी है, ठीक है। अब अगर कभी ऐसा होता है कि उसका सेल्फ रेस्क्यूअर जो होता है एक्सीडेंटली डैमेज हो जाए, ठीक है, एक्सीडेंटली डैमेज हो जाए या फिर उसका ऐसा हो जाए कि यार आउट ऑफ ऑर्डर चला गया, काम करना ही बंद कर दिया उसने, अनसर्विसेबल हो गया, ठीक है, तो उसमें क्या किया जाएगा, या फिर अपनी लाइफ जो उसकी, देखिए हर सेल्फ रेस्क्यूअर की एक लाइफ होती है, तो उसने अपना टाइम पीरियड क्रॉस कर दिया है, अब उसके बाद वो किसी यूज़ का नहीं है, ठीक है। तो अगर ऐसी चीज़ भी कंडीशन भी आ गई है या फिर उसको यूज़ कर लिया गया है तो ओनर, एजेंट और मैनेजर क्या करेंगे, उस सेल्फ रेस्क्यूअर को तुरंत ही उस आदमी से लेके वापस से रिप्लेस करके उसे नया सेल्फ रेस्क्यूअर प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। उसके बाद जो सेल्फ रेस्क्यूअर का स्टॉक है वो अच्छा खासा मेंटेन्ड होना चाहिए, ठीक है। और ये बोलता है कि सेल्फ रेस्क्यूअर का कंटिन्यूसली क्या होना चाहिए, अरेंजमेंट होना चाहिए, किस लिए, क्लीनिंग करने के लिए, मेंटेनेंस के लिए, और इनका इंस्पेक्शन समय समय पर होता रहना चाहिए। हम लोग बहुत इंस्पेक्शन किए अपने ट्रेनिंग टाइम में, सेल्फ रेस्क्यूअर गिनते थे, है ना, और उसमें कलर देख के बता देते थे कि यार ये अगर ब्लू कलर का है तो अच्छा है, वाइट हो गया है तो बेकार है, है ना। और ज़्यादातर सेल्फ रेस्क्यूअर ऐसे मिलते थे जो ख़राब हो जाते थे, ठीक है। तो बहुत दिक्कतें हैं, ठीक है, क्योंकि अच्छी चीज़ें, अच्छे मतलब वैरायटी है हमारे माइंस में, लेकिन उतने अच्छे इक्विपमेंट्स नहीं आते हैं। फुटवेयर को ले लीजिए, गम बूट है फट जा रहा है जल्दी, हेलमेट है इतना हल्का है कि यार उसमें तो कील भी गिरे तो टूट जाए। उसके बाद अगर हम इसकी बात करें सेल्फ रेस्क्यूअर की, लाते हैं रखते हैं, उसके बाद ख़राब हो जाता है तो फेंक देते हैं, क्योंकि कंपनी वापस लेती नहीं है इनसे, है ना। तो वेस्टेज ऑफ मनी है बहुत सारा, इसीलिए घाटे में जाते हैं। वही चीज़ अगर जिसका मैन्युफैक्चरर से ले रहे हैं ये लोग सेल्फ रेस्क्यूअर, क्या उसको नहीं बोल सकते हैं कि यार आप कैसा देते हैं कि रखे रखे ख़राब हो जा रहा है, है ना। जो टाइम पीरियड बताया उसके पहले ही वो ख़राब हो जाता है। अब उसमें आ, भाई हमें क्या करना, मॉइस्चर वॉइस्चर, अब मॉइस्चर का अगर इफेक्ट पड़ता है तो माइंस में वो चीज़ें आप प्रोवाइड कराइए, जितना पैसा इधर खर्चा कर रहे हैं उधर मॉइस्चर वगैरह मेंटेन रखने में करिए, ह्यूमिडिटी नहीं होना चाहिए उतना ज़्यादा, लेकिन हो गया कौन बोलने जाए, है ना। चलिए आगे देखते हैं रेगुलेशन नंबर 244। इसमें बोलता है ये क्या है, obligation of person provided with personal protective equipment, है ना। इसमें बोलता है कि जब भी कोई पर्सन को, है ना, ऑनर एजेंट और मैनेजर क्या कर रहे हैं, कोई भी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या करेगा, जब भी काम पर जाएगा तो इन सारी चीज़ों को लेके जाएगा, ठीक है, है ना। और जिस काम के लिए उसको वो इक्विपमेंट दिया गया है ना, तो उस काम के लिए उसको यूज़ भी करे, ऐसा नहीं कि नहीं यूज़ कर रहा है कुछ और करने बैठ गया, ठीक है, किसी और चीज़ का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। इन्फॉर्मेशन अबाउट सिकनेस, है ना, अब इन्फॉर्मेशन देना है आपको, तो इन्फॉर्मेशन जो इसको भी सिकनेस का देना है, अगर कभी किसी को लगता है कि हाँ हमारी तबीयत ख़राब होने वाली है, तो वो क्या करेगा, इसकी इन्फॉर्मेशन अपने कि हाँ मैं आज ड्यूटी नहीं आऊँगा, तो इसकी इन्फॉर्मेशन अपने सुपीरियर ऑफिशियल्स या फिर मैनेजर को आ, क्या करेगा, इन्फॉर्म कर दे देगा इसकी इन्फॉर्मेशन, ताकि क्या करे कि वो उनको भाई किसी को सब्सटीट्यूट में रखना होगा तो रख लेंगे, ठीक है। तो आप जब भी ड्यूटी पर ना जाएँ तो कृपया करके आप अपने ऑफिशियल से और सुपीरियर ऑफिशियल से संपर्क बना कर रखें। चलिए अगला रेगुलेशन देखते हैं। अगला रेगुलेशन है regulation number 246 man power distribution plan. बोलता है इस रेगुलेशन में कि हर महीने के पह, हर महीने के पहले हफ्ते में, first week of every month, क्या होगा, एक सर्वे किया जाना चाहिए, जिसमें कि कितने नंबर ऑफ पर्सन्स हर डिस्ट्रिक्ट में है ये सर्वे होगा, ठीक है। कौन से ऐसे प्लेसेस हैं बिलो ग्राउंड जहाँ पे मैन पावर की ज़रूरत है, मैन पावर होने चाहिए इतने, ठीक है। तो ये मैन पावर सर्वे किया जाना चाहिए सबको, फिर उसके बाद डिवाइड करना है कि हाँ इतना मैन पावर यहाँ जाएगा, इतना मैन पावर यहाँ जाएगा, इतना मैन पावर यहाँ जाएगा, ठीक है, हर जगह का बता देना है। फिर उसको मैन पावर जो सर्वे किया गया है उसका एक साइन, उस पर साइन करना है, डेट डालना है, और मैनेजर द्वारा, है ना, मैनेजर ये काम करेगा।
और उसे अपने ऑफिस में रख लेगा, उसकी एक कॉपी जो है तो अटेंडेंस क्लर्क को दे देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। अगला है इसके बाद रेगुलेशन नंबर 247 जो कि मैंने इंक्लूड नहीं किया, उसमें तो बस ऐसा नॉर्मली बता दिया है कि कोई भी पर्सन कॉम्पिटेंट पर्सन है जो अपॉइंट किया गया है अगर रेगुलेशन नंबर 33, 77, 75 और 99 के अंडर में, ठीक है, या फिर जो जिस भी कॉम्पिटेंट पर्सन की बात कही रेगुलेशन नंबर 137 में, जिस भी जिस भी कॉम्पिटेंट पर्सन की बात की रेगुलेशन नंबर 138 में, 139 में, 142 में, 159 में, 150, 161, 165, 167, 169, 195, ठीक है। जिस भी जिस कॉम्पिटेंट पर्सन की बात कर रहे हैं वो कॉम्पिटेंट पर्सन आखिर कौन था? वो था, वो कौन था? वो था ओवरमैन, ठीक है, ओवरमैन है ना। और जिस ओवरमैन की बात कर रहे हैं वो उस ओवरमैन के पास क्या होना चाहिए? ओवरमैन सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर मैनेजर सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों रसोड़े में कौन था? चलिए, हाँ, अरे हम इसके बारे में बात कर रहे थे, ऑफिशियल्स, ठीक है। चलिए देखते हैं, है ना। इसी टाइप से इसमें इस रेगुलेशन 247 में ऐसे ही दिया है कि सरदार कौन होगा, ठीक है। तो इन सारी बातों को बारे में आपको मैं अलग से वीडियो अगर पॉसिबल हो पाएगा तो बना के दे दूंगा, ठीक है। चलिए अगला रेगुलेशन देखते हैं, रेगुलेशन नंबर 248, जिसमें कि officials to be liberate literate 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 मतलब क्या होता है? पढ़ा लिखा होना चाहिए। जो भी ऑफिशियल्स हैं माइंस के अंदर, ठीक है, वो सब के सब कैसे होने चाहिए? पढ़े लिखे होने चाहिए। ऑफिशियल्स की बात कर रहे हैं अपन, वर्कर्स की नहीं, ऑफिशियल्स की, ठीक है। उनको मतलब ऐसे न, पढ़े लिखे से मतलब ये नहीं है कि भाई इंग्लिश ही या फिर रशियन लैंग्वेज आनी चाहिए, फिर फ्रेंच लैंग्वेज आनी चाहिए, मतलब ऐसा होना चाहिए कि हाँ लोकल लैंग्वेज बोल सके, कुछ तो बोल सके, कुछ तो लिख सके, कुछ तो पढ़ सके, है ना। अब ऐसा नहीं है कि छुट्ट गंवार आदमी को रख लिए अपने नौकरी पर, ठीक है। तो मैनेजर और ये सब चीज़ें जो है तो ज़्यादातर किसके लिए अप्लाई होती हैं? आ, मतलब ये सब चीज़ें जो है तो किसके ऊपर अप्लाई नहीं होगी, जितनी भी बातें की जा रही है इस रेगुलेशन में वो मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर और इंजीनियर और सर्वे के बारे में, सर्वेयर के बारे में बातें नहीं की जा रही, क्योंकि ये लोग तो पहले से ही पढ़े लिखे हैं, है ना, ये लोग तो आए ही इसी काम से हैं, ठीक है। चलिए अब रिपोर्ट्स की राइटिंग की बात करते हैं। तो अगर किसी ने को मैनेजर ने किसी दिन बोल दिया कि बेटा रिपोर्ट तैयार करके दो, तो क्या करेगा बेटा? बेटा तो कर नहीं सकता, हाथ तोड़ के बैठा है, ठीक है। तो उस केस में, उस केस में क्या मैनेजर की क्या जिम्मेदारी बनती है कि हाँ ठीक है आप रिपोर्ट नहीं तैयार कर सकते, आप लिख नहीं सकते हैं, तो एक काम करिए, मैं आपको एक कॉम्पिटेंट पर्सन प्रोवाइड करा रहा हूँ, आप उससे लिखवा लीजिएगा। लिखवाने के बाद वो आपको रिपोर्ट सुनाएगा, ठीक है, अगर आपको सही लगता है तो आप उस रिपोर्ट पे साइन कर दीजिएगा और वो कॉम्पिटेंट पर्सन भी उस रिपोर्ट पर साइन करेगा। आप उसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही मैनेजर को वो रिपोर्ट सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही आसान है, बहुत ही अच्छा है हमारी कंपनी, ठीक है। चलिए पेमेंट ऑफ फीस, फीस की बात करते हैं। तो फीस तो देखिए आपको देने कितने तरीक़ों से है ये बस बताया गया है कि इंडियन पोस्टल ऑर्डर के थ्रू दे दे सकते हैं या फिर बैंक ड्राफ्ट के थ्रू दे सकते हैं या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मोड के थ्रू दे सकते हैं या फिर कोई भी अदर मीन्स जिसके बारे में चीफ इंस्पेक्टर ने उस टाइम पे बोला होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा।
Regulation number 251, place of accident not to be disturb, बहुत इंपॉर्टेंट रेगुलेशन है, इसको ध्यान से सुनिएगा। इसमें बोलता है कि मान लीजिए कहीं भी एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, कहीं भी एक्सीडेंट हो गया, लॉस ऑफ लाइफ हुआ, लॉस ऑफ लाइफ हुआ, सीरियस बॉडीली इंजरी हो गई किसी भी पर्सन को, ठीक है, तो उस प्लेस ऑफ एक्सीडेंट को किसी भी जगह पर माइंस के अंदर, तो भाई जिस जगह पे होगी तो बोलता है उस जगह को डिस्टर्ब नहीं करना। मतलब कि अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया है तो यार उस जगह को डिस्टर्ब नहीं करना। कब तक आप डिस्टर्ब नहीं करेंगे, मतलब कि उसे किसी प्रकार से आप किसी भी प्रकार का चेंज नहीं करेंगे उस जगह पर, ठीक है, एक्सीडेंट की जगह को। अब कब तक आप चेंज नहीं करेंगे, जब तक कि चीफ इंस्पेक्टर या फिर कोई दूसरा इंस्पेक्टर है ना, जिसको एक्सीडेंट की नोटिस दी गई है, वो आकर इंस्पेक्शन नहीं कर लेता है, तब तक आप ये काम नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखो, अगर चीफ इंस्पेक्टर या फिर इंस्पेक्टर जो है, जो भी आने वाले थे इंस्पेक्शन के लिए, वो उस जगह का इंस्पेक्शन करने नहीं आ पाए, कितने समय तक इंतजार करेंगे आप? 72 आवर्स तक। 72 आवर्स तक आप इंतजार करेंगे और वो लोग अगर नहीं आए हैं एक्सीडेंट के, एक्सीडेंट होने के 72 घंटे बाद तक, मतलब कि 3 दिन आप वेट करेंगे उस बंदे का। अगर वो बंदा इतने में भी ना आ पाया तो फिर अब क्या आएगा, तो आप क्या करेंगे, उस जगह पर अपना काम को रिज्यूम कर लेंगे, अपना काम वापस से स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। हाँ, लेकिन एक चीज़ ये ध्यान में रखनी कि उस जगह का आपको स्केच बनवाना है। सर्वेयर द्वारा आप क्या करेंगे, उस जगह का स्केच बनवा लेंगे, रफ स्केच कि हाँ को कौन सी चीज़ कहाँ कैसी है, जैसा है वैसा का वैसा स्केच बनवा के रख लेंगे। और उसके बाद आप क्या करेंगे, उसी के साथ ही स्केच बनवाने के साथ आप वहाँ की फ़ोटो भी खींच के रख सकते हैं, ठीक है। और उन सारे स्केचेस या फ़ोटो पे क्या करेंगे आप, मैनेजर के साइन और डेट ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप करके अपना वहाँ पर काम वापस से रिज्यूम कर सकते हैं। अब देखिए आपको क्या करना है, वहाँ का एक प्रूफ होना चाहिए कि हाँ ये एक्सीडेंट हुआ है, ऐसे हुआ है, इस कारण से हुआ है, वो सब पता करना किसका काम है, इंस्पेक्टर का काम है। तो आपको उस जगह के बारे में इसके थ्रू भी आप बता सकते हैं इंस्पेक्टर को, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला रेगुलेशन है regulation number 252, emergency response and evacuation plan. देखिए अब आपको इमरजेंसी रिस्पॉन्स करना है, मतलब कभी ऐसी कंडीशन आ गई कि यार तुरंत ही रिस्पॉन्स करना है, मतलब तुरंत ही हमें काम पे जाना है क्योंकि माइन में एक्सीडेंट हो गया है, है ना। अब एक्सीडेंट हो गया तो हमें इवैक्यूएशन प्लान भी बना के रखना चाहिए। तो ये सब चीज़ों के बारे में इस रेगुलेशन में बात की है। और इसमें बोलता है कि देख अगर आप ये चीज़ें बना रहे हैं, ठीक है, ये ओनर एजेंट और मैनेजर की जिम्मेदारी होगी कि हर एक माइन में क्या हो, एक emergency response and evacuation plan होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होगा कि अगर मान लो किसी को बीमारी हो गई, कोई इंजर्ड हो गया, कोई इलनेस से सफ़र कर रहा है, या फिर कोई भी दूसरी इमरजेंसी अकर हो गई, है ना, जो कि नेचुरल डिजास्टर भी हो सकता है या फिर फोरसीए फोरसीएबल डिजास्टर, इंडस्ट्रियल डिजास्टर भी हो सकता है, ठीक है। तो उसमें हम इमीडिएटली क्या क्या प्रोवाइड करा सकते हैं, फर्स्ट एड ट्रीटमेंट प्रोवाइड करा सकें, ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए, मेडिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करा सकें, ट्रांसपोर्टेशन कर सकें, भाई किसी को ले आना ले जाना तो जल्दी से ट्रांसपोर्टेशन कर सकें, इवैक्यूएशन हो जाए इंजर्ड पर्सन का, तुरंत ही उसको बाहर निकाल दें जो भी पर्सन इंजर्ड हुआ है, ठीक है।
मतलब एक इमरजेंसी में जो जो रिस्पॉन्सेज हमें लेने चाहिए वो सारे रिस्पॉन्स लेने के लिए एक अच्छा सा अच्छा खासा प्लान होना चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए कोई पर्सन फंस गया है, उसको रेस्क्यू करना है, तो उसके लिए भी हमारे पास क्या होना चाहिए, अच्छा खासा प्लान होना चाहिए। ट्रैप्ड मतलब फंस गया है कोई, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, आगे देखते हैं इसी रेगुलेशन में। इसमें बोलता है कि जो पर्सन है, जो इंडिविजुअल, देखिए अब क्या होगा कि आ, माइन में इवैक्यूएशन करना है, ठीक है, तो सबको सिखाना है आपको। इवैक्यूएशन प्लान तो आप बना के रख लेंगे, तो ऐसा नहीं उसको बना के ड्रॉवर में रखना है, आपको सब चीज़ सबको सिखाना है उसके बारे में, ठीक है। तो वही बोलता है कि हर इंडिविजुअल की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उस इवैक्यूएशन प्लान के हिसाब से चले, उसको सिखाया जाए, है ना, उसको ट्रेनिंग दी जाए कि हाँ अगर ऐसी इमरजेंसी आई तो आपको ऐसे रिएक्ट करना है, आपको ये काम करना है, ये सारी चीज़ें आपको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी इमरजेंसी रिस्पॉन्स में क्या करना चाहिए, ठीक है। दूसरा, कम्युनिकेशन सिस्टम अच्छा होना चाहिए, इमरजेंसी कम्युनिकेशन सिस्टम अच्छा होना चाहिए। हर एक पर्सन को notifications to all, notification to all persons affected by the emergency including alarms in place which shall be capable of being seen, ठीक है। अब देखिए जितने भी पर्सन जो भी इफेक्ट हो सकते हैं इमरजेंसी के कारण, जो भी इफेक्ट हो सकते हैं या फिर इमरजेंसी में जिनकी भी ज़रूरत पड़ सकती है, उन सब के पास क्या लगा होना चाहिए, अलार्म लगा होना चाहिए कि वो हाँ उस अलार्म को देखें और तुरंत ही एक्शन में आ जाए, है ना। तो ये ऐसी व्यवस्था में बनानी है कि ऐसे जगह अलार्म्स वगैरह लगाने या फिर नोटिफिकेशंस वगैरह देने के लिए ऐसी व्यवस्था बनानी है कि तुरंत ही सबको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए कि हाँ माइंस में कोई किसी प्रकार का डेंजर आ चुका है, भागिए भागिए, ठीक है। चलिए अब अगर किसी प्रकार का डेंजर आ जाता है तो उसमें क्या करना है, पर्सन्स को तुरंत ही विड्रॉ कर लेना है वहाँ से, डेंजर एरिया ऑफ डेंजर से, ठीक है। ऐसी चीज़ की हमें ट्रेनिंग भी उनको प्रोवाइड कराते रहना चाहिए और उनको सारे के सारे एस्केप रूट्स, सारे वर्कर को एस्केप रूट्स पता होना चाहिए कहाँ कहाँ से वो भाग सकते हैं, ठीक है, अगर भागना चाहें तो। और इसके लिए बोलता है कि मॉक रिहर्सल्स कंटिन्यूसली होते रहने चाहिए, मॉक रिहर्सल्स कंटिन्यूसली होते रहने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 253, उसके बारे में मैंने नहीं दिया है, बस उसमें इतना बोला है कि आ, क्या कहते हैं कि taking samples from mine, mines में से कंटिन्यूसली सैंपल्स लेते रहना है। अगर ओनर मतलब अगर ओनर एजेंट और मैनेजर को कहा जा रहा है कि हाँ सैंपल लेके दीजिए, तो उसके इसमें आपको सैंपल लेना होगा और देना होगा, सबमिट करना होगा, ठीक है। माइंस में किसी भी चीज़ का, चाहे वो कोल का हो सकता है, रोप का हो सकता है, फिर किसी भी मटेरियल का सैंपल हो सकता है, ठीक है। चलिए अगला रेगुलेशन देखते हैं, regulation number 254, right of the workers representative to inspect register maintained under sub subsection 1 of section 48 of act.
अब देखिए सबसेक्शन वन, सेक्शन 48 का जो सबसेक्शन 1 है, है ना, उसमें एक रजिस्टर मेंटेन करने की बात की है, ठीक है। तो वो रजिस्टर जो भी मेंटेन किया जा रहा है वो हर एक वर्कर के लिए अवेलेबल होना चाहिए, कोई भी वर्कर आके कभी भी देख सके, इस टाइप का वो रजिस्टर, रजिस्टर होना चाहिए, ठीक है, जितने भी रजिस्टर्स मेंटेन किए जा रहे हैं, ठीक है। और जो भी एम्प्लॉयड हैं, ठीक है, एप्लीकेशन देके, मतलब इसमें बोला जा रहा है inspection to a workers representative authorised by the persons employed in the mine on an application made by him in this behalf, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, मेरे को थोड़ी दिक्कत जा रही है इसको बताने में, अब अगले वीडियो में इसके बारे में आपको डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी इतना समझ लीजिए, इस रेगुलेशन में बस इतना बात बोल रहा है कि अगर रजिस्टर मेंटेन किया गया है तो उस रजिस्टर को आ, जो है तो पर्सन्स इंस्पेक्ट कर सके, ऐसा होना चाहिए। कोई भी आके जब भी उसको ज़रूरत पड़े तो इंस्पेक्शन कर सके कि हाँ हमारे लिए तो रजिस्टर है, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 255, जिसमें कि चीफ इंस्पेक्टर के बारे में बात किया गया है, रीजनल इंस्पेक्टर के बारे में बात किया गया है कि अगर कभी भी चीफ इंस्पेक्टर का छुट्टी पे जा रहा है तो वो रीजनल इंस्पेक्टर के जगह पे वो चीफ इंस्पेक्टर खुद आ सकता है, है ना, या फिर रीजनल इंस्पेक्टर चीफ इंस्पेक्टर की जगह पे जा सकता है, लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, तो चीफ इंस्पेक्टर किसी दूसरे इंस्पेक्टर को भी वह उसकी जगह पे बैठा सकता है, रीजनल इंस्पेक्टर की जगह पे पार्टी उस पर्टिकुलर समय के लिए, ठीक है। अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 256, प्लान सेक्शंस एंड रिकॉर्ड्स। बोलता है कि प्लान सेक्शंस और रिकॉर्ड्स हैं, है ना, जो सर्वे के लिए करने के बाद बने हैं, उन सबको एक अच्छे तरीके से मेंटेन करना है। और कैसे मेंटेन करना है, इलेक्ट्रॉ-, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होने चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म मतलब कंप्यूटर में भी होने चाहिए आपके, within the limits of error of survey and plotting, ठीक है, ज़्यादा एरर भी ना आए, ऐसा प्लॉटिंग होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक मोड में कि एरर ना हो, पता चला कि बहुत ज़्यादा एरर वाला हो गया, ठीक है। तो ये रेगुलेशन नंबर किस में पढ़ा था हमने इसके बारे में, इसमें रेगुलेशन नंबर 64 के 64 में पढ़ा था इसके बारे में हमने, ठीक है। अगला रेगुलेशन है regulation number 257, publication of orders and instruction. अब देखिए, कोई भी ऑर्डर अगर पास किया जा रहा है या फिर कोई भी इंस्ट्रक्शन अगर आ रहा है रेगुलेशन से, ठीक है, इस रेगुलेशन में ये बोलता है कि कोई भी ऑर्डर या फिर कोई भी इंस्ट्रक्शन अगर दिए दिया जाना है, ठीक है, चीफ इंस्पेक्टर के द्वारा, तो वो कैसे होगा, ऑफिशियल गजेट द्वारा दिया जाएगा, ठीक है। ऑफिशियल गजेट में वो पब्लिक, उसका पब्लिकेशन किया जाएगा, उसको क्या किया जाएगा, ऑफिशियली पब्लिश किया जाएगा, ठीक है, ऑफिशियल गजेट में। मतलब ऑफिशियल गजेट क्या हो सकता है, नोटिस में, ऑफिस में, हर एक ऑफिस में एक नोटिस भेज के, या फिर जो वेबसाइट है आपको कोल इंडिया की वहाँ पर, है ना, तो जैसा भी चीफ इंस्पेक्टर कहेंगे वैसा होगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अगला है, अगला regulation 258, appeal to the chief inspector. अब देखिए यहाँ पे होता है असली खेला। अब इसमें बोलता है कि रीजनल इंस्पेक्टर ने मान लीजिए किसी चीज़ की अपील की, एक एप्लीकेशन लिख के दे दिया, है ना। अब चीफ इंस्पेक्टर अगर चाहे तो उस एप्लीकेशन को मॉडिफाई कर सकता है, ठीक है, और कैंसिल भी कर सकता है, ठीक है, है ना। मतलब चीफ इंस्पेक्टर को लगा कि यार ये काम सही नहीं हो रहा है, ये जो नया रूल आया है वो गलत है, है ना, तो हमें एक अपील करनी चाहिए, तो चीफ रीजनल इंस्पेक्टर कर सकता है, लेकिन चीफ इंस्पेक्टर उसे कैंसिल भी कर सकता है। व्हाट अ पावर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। जितने भी अपील होंगे, जितने भी अपील किए जाएंगे, पंद्रह दिन के भीतर उनमें रिस्पॉन्स होना चाहिए, ठीक है, है ना। वो पंद्रह दिन के भीतर उन पे एक्शन लिया जाना चाहिए। ये नहीं कि चीफ इंस्पेक्टर के ऑफिस में पहुंच तो गया लेकिन पड़ा है ऐसे रद्दी में, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अपील टू द कमिटी. अब देखिए रीजनल इंस्पेक्टर ने चीफ इंस्पेक्टर को अपील किया। अब अगर किसी, अब चीफ इंस्पेक्टर क्या करेगा, किसी कमेटी को का, क्या, क्या करेगा, आ, अपील करेगा, ठीक है। तो उस केस में चीफ इंस्पेक्टर क्या करेगा, जब अपील करेगा, है ना, तो उसकी अपील को 20 दिन के भीतर भीतर क्या करना चाहिए, पूरी कमेटी क्या करेगी, ध्यान में रखेगी, देखेगी, ठीक है। और ये किस किस में बताया गया, माइंस एक्ट के सेक्शन नंबर 12 में बताया गया है। इसके बारे में अच्छे से डिटेल में दिया है, जब हम माइंस एक्ट पढ़ेंगे तब इसके बारे में जानकारी ले लेंगे, ठीक है। तो अगला रेगुलेशन है रेगुलेशन नंबर 60। हाँ, इसके बारे में मैंने नहीं डाला है क्योंकि सिर्फ इसमें इतना बोला गया है रिपील एंड सेविंग्स है। रिपील एंड सेविंग्स मतलब होता है, रिपील मतलब बेसिकली समझ लीजिए क्या होता है, रिपील मतलब होता है कैंसल, कोई भी चीज़ कैंसल हो गई। तो इसमें सीधे सीधे ये बोल दिया है कि कोल माइंस रेगुलेशन 1957 है आर हियर बाय रिपील्ड, मतलब कि कैंसल हो चुके हैं, उसके रेगुलेशंस के हिसाब से आप नहीं चलेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, 1957 के रेगुलेशन के हिसाब से अब नहीं चलना है, अब 2017 के रेगुलेशन के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, ठीक है। हाँ, बाकी देख लेते हैं अगले वीडियो में मैं आपको और भी बहुत सारी जानकारी दूंगा, है ना। और अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो लेट आ रहे हैं इसके लिए आई एम सॉरी, लेकिन ये मेरा प्रॉमिस है कि मैं आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करके दूंगा इसका, किसका, रेगुलेशन का, ठीक है। अभी हम रेगुलेशन पढ़ रहे हैं, उसके बाद मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं वेंटिलेशन से रिलेटेड भी कुछ इन्फॉर्मेशन दूँ, लेकिन यार उसके लिए पहले बहुत नोट्स बनाने पड़ते हैं, कैसे पढ़ाना है, कैसे क्या करना है, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है, है ना। तो आप लोग बस इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा माइनिंग इंजीनियर्स तक। मैं ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए all the best and thank you.